प्रिय शिक्षार्थियों, नमस्कार। अर्थशास्त्र में आज की चर्चा का विषय है सरकारी बजट एवं अर्थव्यवस्था। आज के इस भाग में हम सरकारी बजट का अर्थ, उसके उद्देश्य और उसके अंगों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की चर्चा। किसी भी एक मिश्रित अर्थव्यवस्था में हमने देखा कि दो प्रकार के क्षेत्रक हो सकते हैं, निजी क्षेत्रक और सरकारी क्षेत्रक। आय का जो उत्सर्जन होता है किसी अर्थव्यवस्था में, उसका प्रभाव निजी क्षेत्र की ओर हो सकता है और सरकारी क्षेत्र की भी ओर हो सकता है। सरकारी क्षेत्र को जो आय प्राप्त होती है, उसी के साथ सरकार की कुछ दायित्व भी बनते हैं। सरकार इन दायित्वों के तहत अर्थव्यवस्था में कल्याण का स्तर जो है बढ़ाना चाहती है। तो ऐसे बहुत से तरीके हैं जिनसे सरकार जीवन के आर्थिक पहलू को प्रभावित करना चाहती है। ऐसे ही कुछ पहलुओं के बारे में और ऐसे ही कुछ दायित्वों के बारे में हम इस भाग में चर्चा करने वाले हैं। सरकारी बजट, उसका अर्थ सबसे पहले और उसका वर्णन जो है हमारे संविधान में कहाँ है उसके बारे में जान लेते हैं। संविधान की धारा 112 में सरकारी बजट का वर्णन दिया गया है। इसके अनुसार सरकारी बजट अनुमानित प्राप्तियों एवं खर्चों का एक विवरण है और सरकार का यह दायित्व है कि प्रतिवर्ष एक ऐसा वार्षिक वित्तीय विवरण प्रकाशित करे जिसमें सरकार की प्राप्तियों एवं खर्चों का विवरण प्रदान किया जाए। जब हम एक वित्तीय वर्ष की बात करते हैं तो भारत में वित्तीय वर्ष 1 अप्रैल से 31 मार्च तक होता है। इस सरकारी बजट विवरण में सरकार की प्राथमिकताओं एवं सीमाओं का विवरण होता है। तो एक प्रकार से यह सरकारी बजट सरकार की जो राष्ट्रीय नीति होती है उसको दर्शाता है। इसके माध्यम से सरकार जन कल्याण बढ़ाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसके लिए सरकार अर्थव्यवस्था में अनेक प्रकार के हस्तक्षेप करती है और ऐसे ही हस्तक्षेपों के बारे में हम यहाँ चर्चा करने के लिए आए हैं। सरकारी बजट के मुख्यतः दो घटक होते हैं, राजस्व बजट और पूंजीगत बजट। राजस्व बजट जब हम बोलते हैं तो उसका अर्थ होता है कि चालू वर्ष की जो आय है और व्यय है उससे संबंधित बातें करना, और साथ ही पूंजीगत बजट जो होता है उसमें हम चर्चा करते हैं सरकार की देनदारियों और परिसंपत्तियों के बारे में। सरकारी बजट वैसे तो एक वर्ष के लिए होता है, लेकिन उसका प्रभाव सरकारी नीतियों पर आने वाले कई वर्षों तक होता है, इसलिए पूंजीगत बजट एक महत्वपूर्ण स्थान सरकारी बजट के तहत रखता है। सरकारी बजट के उद्देश्यों में हम तीन उद्देश्यों की यहाँ चर्चा करने वाले हैं। प्रथम उद्देश्य है सरकारी बजट का आवंटन कार्य, द्वितीय उद्देश्य है सरकारी बजट का पुनः आवंटन कार्य, और तृतीय उद्देश्य है सरकारी बजट का स्थिरीकरण कार्य। अब एक एक कर हम इन उद्देश्यों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। तो प्रारंभ करते हैं सरकारी बजट का आवंटन कार्य से। सरकारी बजट का आवंटन कार्य, जैसा अभी हमने कहा कि यह प्रथम उद्देश्य है सरकार का बजट के तहत।
इसके तहत सरकार सार्वजनिक वस्तुओं की आपूर्ति करती है, जैसे उदाहरण के लिए सड़कें, राष्ट्रीय सुरक्षा तथा सार्वजनिक प्रशासन और इस प्रकार की अनेक सुविधाएँ जो सरकार प्रदान करती है जनता को। आवंटन कार्य के तहत सरकार द्वारा इन सेवाओं को उपलब्ध कराने के लिए सरकार स्वयं उत्पादन कर सकती है, जिसको हम सार्वजनिक उत्पादन की श्रेणी में रखते हैं, या इसके विकल्प के तौर पर सार्वजनिक प्रावधान भी सरकार कर सकती है। सार्वजनिक प्रावधान के तहत सरकार निजी स्वामियों के द्वारा वस्तु या सेवाओं का उत्पादन कराती है और उनको जनता को उपलब्ध कराती है। इसकी आवश्यकता हमें इसलिए पड़ती है क्योंकि सरकार विभिन्न वस्तुओं, सेवाओं को उपलब्ध करवाने के लिए बाजार तंत्र पर निर्भर नहीं रहना चाहती है। हर वस्तु या सेवा का उपलब्ध होना बाजार में बाजार तंत्र के द्वारा या बाजार शक्तियों के द्वारा निर्धारित होना यह संभव नहीं होता है, इसलिए सरकार का हस्तक्षेप आवश्यक होता है। तो सरकार विभिन्न वस्तुओं एवं सेवाओं को उपलब्ध करवाती है जिन्हें बाजार तंत्र द्वारा उपलब्ध नहीं कराया जा सकता, उपभोक्ताओं तथा उत्पादकों में विनिमय के द्वारा उपलब्ध नहीं करवाया जा सकता। तो ऐसी सेवाओं को सरकार सार्वजनिक उत्पादन अथवा सार्वजनिक प्रावधान के माध्यम से उपलब्ध करवाती है। जब हम आवंटन कार्य की बात करते हैं तो वहाँ यह महत्वपूर्ण हो जाता है कि सार्वजनिक वस्तु और निजी वस्तु के भेद को समझा जाए। सार्वजनिक वस्तु वे सारी वस्तुएँ होती हैं जो सरकार के द्वारा उपलब्ध कराई जाती हैं, उदाहरणार्थ सड़कें, स्ट्रीट लाइट, सार्वजनिक पार्क आदि। और निजी वस्तुएँ वे वस्तु होती हैं जिनके लिए कोई निजी स्वामी भुगतान करता है, जैसे कपड़े, कार, खाद्य सामग्री अथवा मकान। इनके बीच में भेद इतना है कि सार्वजनिक वस्तु सभी के लिए उपलब्ध होती है, जबकि निजी वस्तु सिर्फ अपने स्वामियों के लिए जिन्होंने उस वस्तु के लिए भुगतान किया है उन्हीं के लिए उपलब्ध होती है। सार्वजनिक वस्तु एक व्यक्ति के उपभोग और अन्य व्यक्तियों के उपयोग में प्रतिद्वंद्वात्मक संबंध नहीं रखती है। जब हम प्रतिद्वंद्वात्मक शब्द का प्रयोग करते हैं तो उसका अर्थ है कि एक व्यक्ति द्वारा एक वस्तु का उपभोग दूसरों के लिए उसके उपयोग की उपलब्धता को कम नहीं करेगा। तो निजी वस्तु में एक व्यक्ति के उपभोग और अन्य व्यक्तियों के उपयोग में प्रतिद्वंदी संबंध होता है। यदि एक व्यक्ति किसी वस्तु का उपभोग कर लेता है तो वह अन्य व्यक्तियों के लिए उपलब्ध नहीं होती है। सार्वजनिक वस्तुओं की विशेषता होती है कि वे गैर अपवर्जनीय होती हैं। किसी व्यक्ति विशेष को किसी वस्तु के उपयोग से रोका नहीं जा सकता है, लेकिन निजी वस्तुएं अपवर्जनीय होती हैं। एक निजी स्वामी अपने मकान का प्रयोग करने के लिए अन्य व्यक्तियों को रोक सकता है। सार्वजनिक वस्तुएं ऐसी होती हैं कि जिनके लिए शुल्क एकत्रित करना काफ़ी कठिन हो जाता है, इसलिए इसमें मुफ्तखोरी की समस्या भी सामने आती है। इस प्रकार की समस्या निजी वस्तुओं के समक्ष नहीं आती है, क्योंकि निजी वस्तु सिर्फ उसी उपभोक्ता के लिए उपलब्ध होती है जो उसके लिए भुगतान करे। तो ऐसे में शुल्क हर व्यक्ति देना चाहता है जो भी किसी वस्तु का उपभोग करना चाहता है। सरकारी बजट का दूसरा प्रमुख उद्देश्य है पुनः आवंटन कार्य। किसी भी अर्थव्यवस्था में जो आय उत्सर्जित होती है, उसका एक भाग निजी क्षेत्र की तरफ़ होता है। निजी आय में से जो भाग अंततः घरेलू क्षेत्र तक पहुँचता है, उसे व्यक्तिगत आय कहा जाता है तथा उसमें से जिस भाग को खर्च किया जा सकता है, वह भाग प्रयोज्य आय कहलाता है। सरकार का बजट के माध्यम से इस प्रयोज्य आय को प्रभावित करने का उद्देश्य होता है। सरकार द्वारा आय के वितरण में परिवर्तन किया जाता है। ऐसा किया जाना कल्याण के स्तर को बढ़ाने के लिए आवश्यक होता है। सरकार इस उद्देश्य के तहत दो प्रकार के कदम उठा सकती है। अगर सरकार प्रयोज्य आय को कम करना चाहती है तो ऐसे में कर एकत्रीकरण के द्वारा निजी आय को घटाया जा सकता है। कराधान जितना बढ़ाया जाएगा, व्यक्तियों की प्रयोज्य आय उतनी ही कम हो जाती है। इसके विपरीत सरकार प्रयोज्य आय को बढ़ाने का प्रयास भी कर सकती है। ऐसे में सरकार हस्तांतरण भुगतान के द्वारा व्यक्तियों की प्रयोज्य आय को बढ़ा सकती है। ऐसे में उपदान एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। उपदान के द्वारा सरकार व्यक्तियों की प्रयोज्य आय को बढ़ा सकती है और उनके द्वारा किए जाने वाला खर्च बढ़ाया जा सकता है। सरकार का तीसरा और अंतिम प्रमुख कार्य जो आज हम यहाँ चर्चा करने वाले हैं, वह है स्थिरीकरण कार्य। सरकार का उद्देश्य होता है समग्र मांग और समग्र पूर्ति में संतुलन बनाए रखना। सरकार चाहती है कि कीमतों का स्तर नियंत्रण से बाहर ना हो। श्रम एवं अन्य संसाधन जो हैं वो पूर्ण उपयोग की स्थिति प्राप्त करें। इन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए सरकार दो प्रकार की नीतियों का प्रयोग कर सकती है। आवश्यकता अनुसार सरकार विस्तारवादी उपाय अथवा प्रतिबंधात्मक उपाय का इस्तेमाल कर सकती है। सरकार द्वारा समग्र मांग को नियंत्रित करना, जिसके तहत आय तथा रोजगार में उतार चढ़ाव कम करना एक प्रमुख उद्देश्य है। अल्प मांग की स्थिति में, अर्थात जब समग्र मांग समग्र पूर्ति से कम हो, ऐसी स्थिति में सरकार विस्तारवादी उपाय अपनाती है। और इसके विपरीत अधिक मांग की स्थिति में, अर्थात जब समग्र मांग समग्र पूर्ति से अधिक हो तो ऐसी स्थिति में प्रतिबंधात्मक उपाय सरकार अपनाती है। विस्तारवादी उपायों के तहत सरकार टैक्स कम कर सकती है, कराधान कम कर सकती है जनता के ऊपर और अपना व्यय बढ़ा सकती है, जबकि प्रतिबंधात्मक उपाय के तहत सरकार कराधान बढ़ा सकती है और अपने व्यय कम कर सकती है। तो इस प्रकार सरकारी बजट के ये तीन उद्देश्य होते हैं जिन पर आज हम चर्चा करना चाहते थे। आइए अब हम सरकारी बजट के घटकों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। सरकारी बजट के दो प्रमुख घटक होते हैं, राजस्व बजट और पूंजीगत बजट। इन घटकों को भी हम फिर बांट सकते हैं हम राजस्व प्राप्तियों, राजस्व व्यय में और पूंजीगत प्राप्तियों और पूंजीगत व्यय में। और आगे फिर इनको हम वर्गीकृत कर सकते हैं हम कर राजस्व, गैर कर राजस्व व्यय और योजनागत राजस्व व्यय, गैर योजनागत राजस्व व्यय में। आइए अब एक एक कर इन पर विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम राजस्व बजट की चर्चा करेंगे और उसके पश्चात हम पूंजीगत बजट पर चर्चा करेंगे। सरकारी बजट का वर्गीकरण करते समय हम देखते हैं कि मोटे तौर पर हम सरकारी बजट को प्राप्तियों और व्यय के रूप में वर्गीकृत कर सकते हैं। प्राप्तियाँ जो होती हैं उनको पुनः हम दो भागों में वर्गीकृत कर सकते हैं, राजस्व प्राप्तियाँ और पूंजीगत प्राप्तियाँ। और इसी प्रकार से हम व्यय को भी राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय के रूप में वर्गीकृत कर सकते हैं। इन चारों भागों का भी पुनः वर्गीकरण हो सकता है। आइए देखते हैं किस प्रकार इनका वर्गीकरण होता है और क्या इनका अर्थ होता है सरकारी बजट के संदर्भ में। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं राजस्व प्राप्तियों के बारे में। राजस्व प्राप्तियाँ उन्हें हम वर्गीकृत कर सकते हैं कर राजस्व और गैर कर राजस्व के रूप में, और कर राजस्व को भी पुनः हम वर्गीकृत कर सकते हैं प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर के रूप में। राजस्व प्राप्तियाँ क्या होती हैं, आइए उनके बारे में जानते हैं। राजस्व प्राप्तियाँ वे प्राप्तियाँ होती हैं जिनका दावा सरकार से नहीं किया जा सकता है, अर्थात इन प्राप्तियों को जिनसे प्राप्त किया जाता है सरकार के द्वारा, वे लोग सरकार के ऊपर किसी प्रकार का दावा पुनर्भुगतान के लिए नहीं कर सकते हैं। राजस्व प्राप्तियाँ, जैसा अभी हमने बताया कि कर राजस्व और गैर कर राजस्व के रूप में वर्गीकृत की जा सकती हैं। कर राजस्व को समझने के लिए हमें आवश्यक है कि हम समझें कि ये क्या होता है। कर कर जो होता है वो जनता द्वारा सरकार को किया गया वैधानिक रूप से अनिवार्य अंशदान होता है। यहाँ वैधानिक और अनिवार्य दो प्रमुख शब्द हैं। वैधानिक अर्थात नियमों के तहत जिसको आवश्यक माना जाए, और अनिवार्य अंशदान है तो ये एक प्रकार का भुगतान है जनता के द्वारा सरकार को। पुनः हम देखते हैं कि राजस्व कर को भी हम प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर के रूप में वर्गीकृत कर सकते हैं। साथ ही गैर कर राजस्व ऐसे राजस्व के स्रोत होते हैं जो कर से भिन्न होते हैं। कर के अतिरिक्त स्रोतों से प्राप्त राजस्व को हम गैर कर राजस्व कहते हैं। इसके तहत सरकार द्वारा जारी ऋण पर ब्याज प्राप्तियाँ, सरकार के निवेश से प्राप्त लाभांश और लाभ। इसके लिए मैं उदाहरण आपको दे सकता हूँ कि जैसे सरकार की कुछ पीएसई जिनको हम बोलते हैं, कुछ ऐसे सरकार के उपक्रम होते हैं, उनके तहत जो सरकार निवेश करती है उस पर सरकार को लाभ या लाभांश अर्जित हो सकता है, वह गैर कर राजस्व के तहत राजस्व प्राप्तियों का भाग बनता है। इसके अलावा सरकार द्वारा प्रदान की गई सेवाओं से प्राप्त शुल्क व प्राप्तियाँ, विदेशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा नकद सहायता भुगतान भी गैर कर राजस्व के भाग के रूप में सम्मिलित होते हैं। ये ऐसे अनुदान होते हैं जिसके लिए सरकार को पुनर्भुगतान करने की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए ये ऋण से पृथक होते हैं।
प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर का भेद आइए समझते हैं। कर का भार एवं भुगतान का उत्तरदायित्व समान व्यक्ति पर होता है प्रत्यक्ष कर में। इसका उदाहरण मैं आपको दे सकता हूँ कि जैसे व्यक्तिक आय कर होता है। व्यक्तिक आय कर में जिस व्यक्ति की आय की गणना की जाती है और जो कर के दायरे में आती है तो कराधान के तहत उसी व्यक्ति को आयकर का भुगतान करना होता है और आयकर का जो भार होता है वह भी उसी व्यक्ति पर ही होता है। लेकिन अप्रत्यक्ष कर में कर का भार एवं भुगतान का उत्तरदायित्व भिन्न व्यक्तियों पर हो सकता है या होता है। इसका उदाहरण है, अगर आप एक वस्तु खरीदने के लिए जाएँ किसी दुकानदार से तो कर का भुगतान दुकानदार कर रहा होगा, लेकिन उसका भार वो स्थानांतरित कर देता है उपभोक्ता पर। प्रत्यक्ष कर के तहत कर का भार स्थानांतरित नहीं किया जा सकता है। वहीं दूसरी ओर अप्रत्यक्ष कर में कर का भार स्थानांतरित किया जा सकता है। अगर हम उदाहरण दें प्रत्यक्ष कर के तो व्यक्तिगत आयकर या फर्मों द्वारा भुगतान किए जाने वाला निगम कर प्रत्यक्ष कर के तहत आते हैं। जबकि हाल ही में 2017 वर्ष में लागू हुए वस्तु एवं सेवा कर को अप्रत्यक्ष कर के रूप में शामिल किया जाता है। अन्य प्रत्यक्ष करों जैसे संपत्ति कर, उपहार कर तथा संपत्ति शुल्क, जिसको अब समाप्त कर दिया गया है, इन सभी से कभी भी बहुत अधिक राजस्व का संग्रह नहीं हुआ, इसलिए इनको हम कागजी कर भी कह देते हैं। तो ये था भेद प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर का। आइए अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पूंजीगत प्राप्तियों के बारे में। पूंजीगत प्राप्तियां सरकार की ऐसी सभी प्राप्तियां जिनसे देयता पैदा हो या वित्तीय संपत्तियां कम हो, वे सभी पूंजीगत प्राप्तियां कहलाती हैं। इसके दो रूप हो सकते हैं। ऋण, ऋण लेने से देयता पैदा होती है। जब भी सरकार ऋण लेगी, चाहे वो जनता से ऋण ले या विदेशों से ऋण प्राप्त करे, दोनों ही स्थितियों में सरकार की देयता पैदा होती है और साथ ही साथ भविष्य में सरकार को ब्याज का अतिरिक्त भुगतान करने का बोझ भी झेलना पड़ता है। दूसरा इसका विकल्प है संपत्ति की बिक्री। संपत्ति की बिक्री कर सकती है सरकार। सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम होते हैं सरकार के, उदाहरण के लिए O N G C, B S N L, M T N L, ये कुछ उपक्रम हैं सरकार के, इनको हम सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम या पी एस ई हम कहते हैं, उनका विनिवेश किया जा सकता है। इनके सभी शेयर बेचे जा सकते हैं मार्केट में सरकार के द्वारा, अथवा सरकार इनका शेयर का कुछ भाग मार्केट में, बाजार में बेच सकती है। संपत्तियों में कमी आती है ऐसा करने से, और भविष्य में आय के जो स्रोत होते हैं सरकार के, वे भी कम हो जाते हैं। तो इसलिए हम कहते हैं कि पूंजीगत प्राप्तियों के द्वारा सरकार की या तो देयता पैदा होती है अथवा वित्तीय संपत्तियों में कमी आती है। अभी तक आपने राजस्व प्राप्तियों और पूंजीगत प्राप्तियों के बारे में जाना। आइए इनका भेद देख लेते हैं। राजस्व प्राप्तियों का आपने वर्गीकरण देखा, उसका अर्थ समझा।
अब राजस्व प्राप्तियाँ पूंजीगत प्राप्तियों से किस प्रकार से भिन्न होती हैं, आइए इसको जानते हैं। राजस्व प्राप्तियों का दावा सरकार से नहीं किया जा सकता, ये गैर प्रतिदेय कहलाती हैं, क्योंकि इसमें सरकार जनता से राजस्व प्राप्त तो करती है, लेकिन बदले में सरकार को कुछ चुकाना नहीं होता। लेकिन पूंजीगत प्राप्तियाँ इनसे भिन्न होती हैं। पूंजीगत प्राप्तियाँ जब सरकार प्राप्त करती है तो उसमें प्रतिदेय उत्पन्न होता है, सरकार से दावा किया जा सकता है। अगर सरकार ऋण प्राप्त करती है जनता से या विदेश से, तो ऐसे में सरकार को न सिर्फ ऋण का भुगतान करना होता है बल्कि उस पर ब्याज का भी भुगतान करना होता है। तो इस प्रकार सरकार के ऊपर देयता उत्पन्न होती है। राजस्व प्राप्तियाँ आवर्ती प्राप्तियाँ कहलाती हैं, क्योंकि ये प्राप्तियाँ निरंतर होती रहती हैं, साल दर साल, वर्ष दर वर्ष ये होती रहती हैं। अगर सरकार आयकर प्राप्त कर रही है जनता से, तो ऐसे में सरकार वर्ष दर वर्ष आयकर प्राप्त करती रहेगी जनता से या निगम कर प्राप्त करती रहेगी। लेकिन पूंजीगत प्राप्तियाँ गैर आवर्ती प्राप्तियाँ होती हैं। अगर सरकार ने अपने सार्वजनिक उपकरण में किसी प्रकार का विनिवेश किया तो वह बार बार बारंबार उसको नहीं कर सकती है। विनिवेश करने से सरकार की संपत्तियों में कमी आती है, इसलिए सरकार की जो आय का स्रोत है पूंजीगत प्राप्तियाँ, ये गैर आवर्ती प्राप्तियाँ कहलाती हैं। इसके पश्चात राजस्व प्राप्तियों से देयता या संपत्ति में कोई बदलाव नहीं आता है, किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन पूंजीगत प्राप्तियां, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि इनसे देयता उत्पन्न होती है अथवा संपत्ति में कमी आती है। अगर सरकार ऋण लेती है तो उससे देयता उत्पन्न होती है, अगर सरकार विनिवेश करती है तो उससे संपत्ति में कमी आती है। तो ये उदाहरण भी यहाँ पर दिए हुए हैं। राजस्व प्राप्तियों के उदाहरण हैं आयकर, शुल्क या फिर निगम कर आदि इसके उदाहरण होते हैं। और पूंजीगत प्राप्तियों के उदाहरण होते हैं विनिवेश या ऋण आदि। अभी तक आपने प्राप्तियों के बारे में जाना, आइए अब व्यय पर चर्चा करते हैं। जिस प्रकार से प्राप्तियां राजस्व और पूंजीगत हो सकती हैं, इसी प्रकार से व्यय का भी वर्गीकरण किया जा सकता है राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय के रूप में। राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय, इनको फिर पुनः वर्गीकरण के तहत योजनागत या गैर योजनागत भी कहा जा सकता है। आइए एक एक कर इन पर विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं राजस्व व्यय की। राजस्व व्यय से देनदारियों या परिसंपत्तियों में कोई परिवर्तन नहीं होता है। सरकार ऐसे खर्च करती है जिससे कि सरकार को भविष्य में किसी प्रकार का भुगतान न करना पड़े। उदाहरण के लिए सरकारी विभाग के सामान्य कार्यों तथा विभिन्न सेवाओं पर खर्च, सरकार अपने कर्मचारियों को आय का भुगतान कर सकती है या फिर उसके जो सामान्य खर्च हैं सरकार के अपने विभागों को चलाने के लिए उस पर किए गए खर्च राजस्व व्यय के तहत आते हैं। सरकार द्वारा उपगत ऋण ब्याज अदायगी या राज्य सरकारों और अन्य दलों को प्रदत्त अनुदानों आदि पर किया गया व्यय। सरकार ने भूतकाल में अगर कोई ऋण लिया था और उस पर सरकार ब्याज की अदायगी करती है तो यह ब्याज की अदायगी सरकार की देनदारियों को कम नहीं करती है, इसीलिए इसको हम राजस्व व्यय के तहत शामिल करते हैं। जैसा भी बताया था हमने आपको कि राजस्व व्यय को पुनः वर्गीकरण कर सकते हैं योजनागत व्यय और गैर योजनागत व्यय के तहत।
केंद्रीय योजनाओं, जिसमें पंचवर्षीय योजनाएँ शामिल होती थी या उनके पश्चात अभी भी नीति आयोग के तहत योजनाएँ बनाई जाती हैं, उन योजनाओं के तहत किया जाने वाला खर्च जिसमें केंद्रीय योजनाओं या फिर राज्य तथा संघ शासित प्रदेशों की योजनाओं के लिए आर्थिक सहायता केंद्र सरकार के द्वारा प्रदान की जाती है, उसको हम योजनागत व्यय कहते हैं। इसी प्रकार अगर हम देखें तो योजनागत व्यय भी होता है सरकार के द्वारा, जिसमें हम कह सकते हैं कि गैर योजनागत व्यय अधिक महत्वपूर्ण घटक होता है। सरकार द्वारा प्रदत्त सामान्य आर्थिक और सामाजिक सेवाओं पर व्यय शामिल होते हैं। इसमें ब्याज अदायगी, उपदान, वेतन आदि सम्मिलित होते हैं। अगर हम देखें तो उपदान एक ऐसा घटक है राजस्व व्यय का जो लगभग हमारे सकल घरेलू उत्पाद का दो प्रतिशत होता है। इसके तहत सरकार अनेक प्रकार की सेवाओं को कम दर पर उपलब्ध कराती है। उदाहरण के लिए सरकार एलपीजी सिलेंडर पर उपदान प्रदान करती है, जिससे एलपीजी सिलेंडर घरों में सस्ती दरों पर उपलब्ध होता है। व्यय का दूसरा घटक है पूंजीगत व्यय। इसकी विशेषता है कि इसमें वित्तीय दायित्वों में कमी आती है अथवा परिसंपत्तियों का सृजन होता है। अगर सरकार भूतकाल में लिए गए ऋण का भुगतान कर देती है, चुका देती है अपने ऋण को, तो उससे सरकार के दायित्वों में कमी आती है। इसके अलावा अगर सरकार कोई नया उपक्रम लगाती है, कोई नया भवन का निर्माण करती है, तो ऐसे में सरकार की परिसंपत्तियों का सृजन होता है। उदाहरण देख लेते हैं पूंजीगत व्यय के। भूमि अधिग्रहण, भवन निर्माण, मशीनरी, उपकरण, शेयरों में निवेश और केंद्र सरकार द्वारा राज्य सरकारों एवं संघ शासित प्रदेशों, सार्वजनिक उपक्रमों तथा अन्य पक्षों को प्रदान किए गए ऋण और अग्रिम संबंधी व्यय, ये सब पूंजीगत व्यय के तहत आते हैं। और राजस्व व्यय की भांति ही पूंजीगत व्यय को भी दो भागों में हम वर्गीकृत कर सकते हैं, जैसे योजनागत व्यय, जिसके तहत राजस्व व्यय के समान केंद्रीय योजना और राज्य तथा संघ शासित प्रदेशों की योजनाओं के लिए केंद्रीय सहायता प्रदान की जाती है। गैर योजनागत व्यय के तहत सरकार द्वारा प्रदत्त विविध सामान्य, सामाजिक और आर्थिक सेवाओं पर व्यय शामिल होते हैं। तो ये था भेद पूंजीगत व्यय और राजस्व व्यय का। अभी तक आपने जाना सरकारी बजट का अर्थ, उसके घटक, उसके उद्देश्यों के बारे में, आपने जाना राजस्व प्राप्तियों के बारे में, राजस्व व्यय के बारे में, पूंजीगत प्राप्तियों और पूंजीगत व्यय के बारे में। आज की चर्चा का अंतिम विषय है प्रगतिशील करारोपण। सरकार कल्याण के स्तर को प्राप्त करने के लिए प्रगतिशील करारोपण करती है। प्रगतिशील करारोपण से अर्थ है कि जिस व्यक्ति की आय अधिक होती है उस पर उसकी आय का एक बड़ा भाग कर के रूप में सरकार प्राप्त करती है। तो अधिक आय पर ऊँची कर की दर लगाना यह प्रगतिशील करारोपण कहलाता है। उदाहरण के लिए, अगर किसी व्यक्ति की आय 10 लाख रुपए है और सरकार उस पर 10 प्रतिशत का कर लगाती है तो वह व्यक्ति एक लाख रुपया कर के रूप में भुगतान करेगा। लेकिन यदि किसी व्यक्ति की आय 50 लाख रुपया है, सरकार उस पर 20 प्रतिशत कर लगाती है तो वह व्यक्ति 10 लाख रुपया कर के रूप में सरकार को भुगतान करेगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि व्यक्ति की आय अगर पाँच गुना हो रही है तो कर का भुगतान जो है वो दस गुना हो रहा है। तो जैसे जैसे किसी व्यक्ति की आय बढ़ रही है या समाज में अमीर जो लोग होते हैं वे कर का ज़्यादा भुगतान करते हैं, अपनी आय का ज़्यादा बड़ा भाग कर के रूप में सरकार को भुगतान करते हैं। सरकारी बजट एवं अर्थव्यवस्था के प्रथम भाग में इतना ही। इस चर्चा में शामिल होने के लिए सभी शिक्षार्थियों का धन्यवाद।